नमस्कार मित्रों, Desire point चैनल के एक नए वीडियो लेक्चर में मैं हूं अमित दुबे और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम क्लास टेंथ इंग्लिश के third chapter a tiger in the zoo का अध्ययन करेंगे। इस वीडियो लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबसे एक छोटा सा प्रॉमिस करता हूं कि जब ये वीडियो लेक्चर कंप्लीट होगा तो आपके लिए ये चैप्टर धुआं होने वाला है। यानी आज के इस वीडियो लेक्चर में इस चैप्टर को मैं बहुत ही सरल और आसान शब्दों में आपको पढ़ाने वाला हूँ और आज के बाद ये चैप्टर आपके लिए बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगा। चलिए सबसे पहले बात करते हैं चैप्टर के नाम की। तो हमारे चैप्टर का नाम है a tiger in the zoo. A tiger, आ मतलब एक, टाइगर का मतलब बाघ, तो एक बाघ, इनका मतलब होता है में, the zoo, zoo का मतलब होता है चिड़ियाघर। तो इसको ऐसे पढ़ लेंगे कि the zoo in a tiger यानी चिड़ियाघर इन में A Tiger एक बाघ, चिड़ियाघर में एक बाघ। आपको पता है कि चिड़ियाघर में बहुत सारे जानवरों को कैद करके रखा जाता है, लेकिन यहाँ पर विशेष रूप से आप बाघ के बारे में पढ़ेंगे। जो यहाँ पर आपके कवि हैं वो आपको बताना चाहते हैं कि जब कोई बाघ जंगल में आज़ाद घूमता है तो उसकी दशा कैसी होती है, और जब उसी बाघ को चिड़ियाघर में कैद कर दिया जाता है तो उसकी दशा कैसे हो जाती है। चलिए अपने चैप्टर पर चलते हैं। अब आपका अध्याय यहाँ से शुरू होता है, ठीक है, ध्यान से समझिएगा। पहले वाले सीन में, यानी ये जो पहली लाइनें आप पढ़ने चल रहे हैं, इसमें जो बाघ है ना वो पिंजड़े में बंद है। तो कवि क्या कहते हैं, कहते हैं कि ही वह, ही लगा है उस बाघ के लिए, तो ही वह बाघ स्टॉक्स, स्टॉक्स का मतलब होता है शान से चलना, अकड़ कर चलना, राजा जैसा चलना, शाही चाल, कुछ भी कह सकते हैं आप, ठीक है। तो ही स्टॉक्स, वह शान से चलता है। कौन शान से चलता है? वह बाघ जो पिंजड़े में बंद है। भाई बाघ अपने आप में राजा होता है, जंगल में जिसको चाहे फाड़ के खा जाए, लेकिन यहाँ पर वो पिंजड़े में बंद है, लेकिन अपना वो गुण नहीं छोड़ा है उसने, वो राजा अपने आप को अभी भी समझ रहा है, भले ही उसको पिंजड़े में बंद कर दिया गया है। तो ही वह स्टॉक्स शान से चलता है, वह बाघ पिंजड़े में कैद है, लेकिन क्या कह रही है उसके बारे में कि ही स्टॉक्स, वह शान से चलता है। इन हीज और हीज, उसके जो उसकी बॉडी है ना, उस पर स्ट्राइप्स हैं, उस पर जो धारियां बनी हैं वो विविड हैं, वो बहुत चमकीली हैं। तो उसके शरीर पर बनी धारियां बहुत चमकीली हैं और वह शान से चलता है।
द फ्यू स्टेप, अब कहते हैं कि फ्यू कुछ ही स्टेप्स, कदमों तक, लेकिन उसकी ये जो शाही चाल है वो फ्यू स्टेप्स कुछ ही कदमों तक सीमित है। ऑफ his cage, cage का मतलब होता है पिंजड़ा, क्योंकि वो केज में है, क्योंकि वो पिंजड़े में बंद है। तो पिंजड़े में बंद होने की वजह से उसकी ये शाही चाल कुछ ही कदमों तक सीमित है। तो पहली लाइन बहुत सुंदर ही तरीके से आप समझ सकते हैं कि उसके शरीर पर बनी धारियां बहुत चमकीली हैं और वो शान से चलता है, लेकिन उसकी शाही चाल कुछ ही कदमों तक सीमित है क्योंकि वह पिंजड़े में बंद है। ठीक है, यानी वो अपने पिंजड़े से बाहर नहीं जा सकता, तो अपने पिंजड़े में ही इधर उधर टहलता रहता है। ऑन पैड्स, अब ये देखिए पैड्स का मतलब होता है पैरों के तलवे। उसके पैरों के तलवे वेलवेट हैं। वेलवेट मतलब होता है मखमली, गद्देदार, मुलायम। तो उसके पैरों के तलवे गद्देदार और मुलायम हैं, क्वाइट, और इसीलिए वह क्वाइट चल रहा है, इसीलिए वो बिना कोई आवाज़ किए चल रहा है। तो उसके पैरों के तलवे बहुत गद्देदार और मुलायम है, इसीलिए वह बिना कोई आवाज़ किए चल रहा है। इन हीज, वह हीज अपने रेज में है, क्वाइट को भूल जाइए, रेज में है अर्थात वह अपने क्रोध में है, अर्थात वो क्रोधित दिखता है। पिंजड़े में बंद बाघ क्रोधित दिखता है, लेकिन क्वाइट रहता है, लेकिन शांत रहता है। वह इन his raise, वह क्रोधित दिखता है। क्यों? क्योंकि उसको पिंजड़े में बंद कर दिया गया है, तो पिंजड़े में बंद है इसीलिए वो क्रोधित दिखता है, लेकिन क्वाइट, लेकिन शांत रहता है। क्यों? क्योंकि पिंजड़े में तो वो किसी को कुछ नहीं कर सकता ना, पिंजड़े से बाहर आ जाए तो सबको स्वर्ग पहुंचा दे, लेकिन पिंजड़े में बंद है। अब वो इस बात से नाराज़ है कि उसको पिंजड़े में बंद कर दिया गया है और इसीलिए वो गुस्सा है, लेकिन कुछ कर नहीं सकता, इसीलिए वो क्वाइट रहता है, शांत रहता है। ठीक है, तो इन his quiet raise वह क्रोधित दिखता है लेकिन शांत रहता है। अब कहती हैं जो आपकी कवि हैं, वो कहती हैं कि इस बाघ को असल में कहाँ होना चाहिए था। तो वो कहते हैं इस बाघ को ही, इस बाघ को शुड बी होना चाहिए था लर्किंग छुपा हुआ, इन शैडोज छाया में, परछाइयों में। जो बाघ होता है जंगल में, जो बाघ है वो छुप कर घात लगाकर बैठता है और जैसे ही कोई जानवर उसके पास आता है वो तुरंत पकड़कर उसको मार डालता है। तो अब इसी चीज़ की वो कल्पना कर रही हैं कि ही इसे शुड बी छुपा हुआ होना चाहिए था, लर्किंग शुड बी लर्किंग, इसे छुपा हुआ होना चाहिए था इन शैडोज, परछाइयों में या फिर छाया में, अर्थात इसको छाया में घात लगाकर बैठे हुए होना चाहिए था, ये चीज़ वो कह रही हैं। तो इतना घुमा फिरा कर मत पढ़िए, आप सीधा सीधा ऐसे ही पढ़ लीजिए जो लिखा है। तो आप हमेशा याद रखेंगे इस चीज़ को कि इस बाघ को छाया में छुपा हुआ होना चाहिए था। और स्लाइडिंग, स्लाइड मतलब होता है सरकते हुए चलना। कभी आप बाघ को शिकार करते हुए टीवी वगैरह में देखिए तो वो धीरे धीरे सरकते हुए आगे बढ़ता है। तो स्लाइडिंग इसको सरकते हुए चलना चाहिए था। थ्रो का मतलब होता है में से होकर, लॉन्ग लंबी, ग्रास घास, लंबी घास में इसको सरकते हुए चलना चाहिए था। अर्थात लंबी लंबी घास में वो धीरे से छुप कर बैठ जाता है और धीरे धीरे सरकते हुए अपने शिकार की ओर आगे बढ़ता है। तो वो चीज़ वो कल्पना कर रहे हैं कि इसको ऐसे ही करना चाहिए था जंगल में, ठीक है। नियर का मतलब होता है पास। वाटर होल, वाटर होल मतलब होता है जलाशय, पानी का तालाब। तो पानी के तालाब के पास लंबी घास में इस बाघ को सरकते हुए चलना चाहिए था। वेयर जहां से प्लम्प मोटा ताजा डीर हिरण पास गुजरता है, जहां से मोटा ताजा हिरण गुजरता है, अर्थात जो बाघ होता है वो जलाशय के पास लंबी लंबी घासों में छुपकर बैठ जाता है और जैसे ही कोई हिरण पानी पीने के लिए जलाशय के पास आता है वो तुरंत उस हिरण को पकड़ लेता है और मार डालता है। तो इस बाघ को परछाइयों में छुपा हुआ होना चाहिए था और पानी के तालाब के पास लंबी घास में इसको सरकते हुए चलना चाहिए था, जहां से मोटा ताजा हिरण गुजरता है। आगे फिर कल्पना कर रही हैं कि ही इसे शुड भी होना चाहिए था स्नार्लिंग। स्नॉर्ल का मतलब होता है दहाड़ना, इसको दहाड़ते हुए होना चाहिए था। अराउंड का मतलब होता है चारों ओर, हाउसेस घरों के, इसको घरों के अराउंड चारों ओर दहाड़ते हुए शुड बी होना चाहिए था। अब किन घरों के चारों ओर? At the jungles edge, at jungle, जंगल के अपोस्ट्रोफी एस लगा है जिसका मतलब होता है काकी के, तो जंगल के एज किनारे पर या फिर छोर पर, तो जंगल के किनारे पर बने हुए घरों के चारों ओर इस बाघ को दहाड़ते हुए शुड बी होना चाहिए था। और बेयरिंग, बेयर मतलब होता है दिखाना, बेयरिंग और दिखाते हुए, एक तरह से वो दिखाता, क्या दिखाता? हीज अपने वाइट सफ़ेद फैंग्स, अपने सफ़ेद नुकीले दांतों को, हीज क्लॉज और अपने नुकीले क्लॉज, अपने नुकीले पंजों को दिखाकर टेरराइजिंग डराना चाहिए था द विलेज गांव के लोगों को।
और अपने सफ़ेद नुकीले दांतों को और अपने नुकीले पंजों को दिखाते हुए गांव के लोगों को डराते हुए होना चाहिए था। ठीक है, तो इस बाघ को जंगल के किनारे पर बने घरों के चारों ओर दहाड़ते हुए होना चाहिए था और अपने सफ़ेद नुकीले दांतों को और अपने नुकीले पंजों को दिखाते हुए गांव के लोगों को डराते हुए होना चाहिए था। अब उन्होंने कल्पना तो कर ली कि इसको कहाँ कहाँ पर होना चाहिए था, लेकिन वास्तविकता जो वो अपनी आंखों से देख रही हैं उसके बारे में वो बात करती हैं। कहते हैं कि बट लेकिन ही इज़ लॉक्ड, इसे लॉक कर दिया गया है। जंगल में तो ये बाघ आज़ाद था, लेकिन इस बाघ को, लेकिन बट लेकिन इस बाघ को लॉक्ड कैद कर दिया गया है। इन अ कंक्रीट सेल, सेल का मतलब होता है कोठरी, कंक्रीट, कंक्रीट की मजबूत सेल में, कंक्रीट की मजबूत कोठरी में। ठीक है, लेकिन इस बाघ को कंक्रीट की मजबूत कोठरी में लॉक कर दिया गया है, कैद कर दिया गया है। हिज स्ट्रेंथ और उसकी स्ट्रेंथ और उसकी शक्ति को बार्स सलाखों के बिहाइंड पीछे बंद कर दिया गया है और उसकी शक्ति को सलाखों के पीछे बंद कर दिया गया है। जंगल में तो ये बाघ आज़ाद था, लेकिन इस बाघ को कंक्रीट की मजबूत कोठरी में कैद कर दिया गया है और उसकी शक्ति को सलाखों के पीछे बंद कर दिया गया है। बार्स मतलब होता है सलाखें। स्टाकिंग, स्टाक मतलब होता है नापना, ठीक है, द लेंथ लंबाई को, वो लंबाई को नापता रहता है। ऑफ his cage अपने पिंजड़े की, हिज मतलब अपने केज पिंजड़े की, तो वो अपने पिंजड़े की पूरी लंबाई को नापता रहता है। इसका क्या मतलब है? अर्थात वो अपने पिंजड़े में या फिर अपने पिंजड़े की पूरी लंबाई में चलता रहता है, वो अपने पिंजड़े में ही घूमता रहता है, आप इसको ऐसे कह सकते हैं। आप सीधा सीधा मतलब नापने से यही है कि वो अपने पिंजड़े से बाहर तो जा नहीं सकता, तो वो क्या करता है? वो अपने पिंजड़े की पूरी लंबाई में चलता रहता है। ठीक है, इग्नोरिंग, इग्नोर का मतलब होता है नज़रअंदाज करना या फिर परवाह ना करना। विजिटर्स का मतलब होता है आगंतुक। अब होता क्या है कि चिड़ियाघर में बहुत सारे लोग जानवरों को देखने के लिए जाते हैं, तो वो क्या कर रहा है कि वो जो बाघ है ना, वो जो आगंतुक हैं उसको देखने के लिए जो लोग आए हैं, जो विजिटर्स आए हैं, उन सबको वो नज़रअंदाज करता है, उन सब की वो परवाह नहीं करता।
तो उसको देखने के लिए आए हुए लोगों की परवाह ना करते हुए या फिर आगंतुकों की परवाह ना करते हुए वह अपने पिंजड़े की पूरी लंबाई में चलता रहता है। उसे किसी से कोई मतलब नहीं, वो अपना घूमता रहता है अपने पिंजड़े में, ठीक है। बाहर आ जाए तो सबको स्वर्गवासी बना दे, लेकिन अब पिंजड़े में बंद है तो कुछ नहीं करता, वो अपने पिंजड़े में ही घूमता रहता है। ही वह हियर्स सुनता है, वो सुनता है द लास्ट वॉइस, लास्ट मतलब अंतिम वॉइस आवाज, वह अंतिम आवाज सुनता है एट नाइट रात्रि में। रात्रि में वह बाघ जो अंतिम आवाज सुनता है द पेट्रोलिंग कार्स, वो पेट्रोलिंग कार्स की होती है। वो पेट्रोलिंग, पेट्रोलिंग मतलब गश्त के लिए घूमती हुई कार्स, कारों की होती है। रात के समय पेट्रोलिंग कार्स निकलती हैं, गश्त लगाते हुए गाड़ियां निकलती हैं, यानी वो लोग देखते हैं कि किसी पिंजड़े, किसी जानवर का कोई पिंजड़ा तो नहीं खुला, या फिर किसी जानवर को कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, या फिर कोई जानवर पिंजड़े से बाहर तो नहीं आ गया है। ये सारी चीज़ें ध्यान देने के लिए वो लोग रात को गश्त लगाते हैं और वही चीज़ वो उन गाड़ियों की आखिरी आवाज़ वो बाघ सुनता है रात में। जंगल में होता तो तरह तरह की आवाज़ें सुनता, लेकिन चिड़ियाघर में कैद है तो सिर्फ गाड़ियों की ही आवाज़ वो सुनता है। वह बाघ रात्रि में जो अंतिम आवाज़ सुनता है वो गश्त के लिए घूमती हुई कारों की होती है। एंड स्टेयर्स, और स्टेयर्स वो घूरता रहता है विथ हिज अपनी ब्रिलियंट चमकीली आइस आंखों से, वो अपनी चमकीली आंखों से या फिर वो अपनी चमकदार आंखों से brilliant stars, at the brilliant stars, brilliant चमकीले स्टार्स तारों को स्टेयर करता रहता है, घूरता रहता है। और वह बाघ अपनी चमकदार आंखों से चमकीले तारों को स्टेयर्स घूरता रहता है। लेखिका हैं leslie norris. चैप्टर यहीं पर कंप्लीट होता है। अब अगर आप अपनी किताब के सभी चैप्टर बहुत बारीकी से पढ़ना चाहते हैं, प्लस अपना पूरा ग्रामर पढ़ना चाहते हैं, प्लस आप चाहते हैं कि आपकी बुक के सभी क्वेश्चन आंसर और पूरी ग्रामर के नोट्स आपको मिल जाएं, तो ये सारी चीज़ें प्राप्त करने के लिए आप हमारा Desire point App Download कर लीजिए। ऐप का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसे ही उस लिंक पर आप क्लिक करेंगे, वो लिंक आपको सीधा हमारे ऐप पर प्ले स्टोर पर ले जाएगा। प्ले स्टोर से आपको हमारा ऐप डाउनलोड कर लेना है अपने फ़ोन में, ऐप पर रजिस्ट्रेशन कर लेना है और ऐप पर आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। आप अच्छी तरह से बारीकी से मन लगाकर सभी चैप्टर्स को पढ़ सकेंगे, सारे नोट्स मिल जाएंगे और कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगी। और हाँ, हमारा कॉन्टैक्ट नंबर भी आपको मिल जाएगा, अगर आपको कोई दिक्कत होगी तो आप हमसे कॉन्टैक्ट करके बात भी कर सकेंगे। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। इस वीडियो को अपने मित्रों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इससे लाभ ले सकें।